हेलो फ्रेंड्स, मैं यहाँ आज chane ki ghughni बना रही हूँ। इसके लिए मैंने चने को रात भर भिगो लिया है। मैंने 10 से 12 लहसुन लिया है और एक टुकड़ा अदरक का और एक बड़ा चम्मच मैंने जीरा और kalimirch लिया हुआ है। इन सभी को मैं पीस लूँगी। दो प्याज लिया हुआ है, दो इलायची है, दो Tej patta है। इन सभी को मैं पीस लूँगी। ये मैंने पीस लिया और इसमें मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया। अब इनमें मैं मसाले मिलाऊँगी। इसके लिए मैं हाफ़ टी स्पून हल्दी लूँगी, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैं meat masala ले रही हूँ और मिर्ची पाउडर हाफ चम्मच। इन सभी को मैं पेस्ट बना लूँगी। अब मैंने यहाँ पे गर्म करने के लिए रख दिया था पहले ही कुकर। इसमें मैं चार बड़ा चम्मच तेल डालूँगी, थोड़ी सी हींग और panchphorn। उसके बाद Tej patta मैं डाल दूँगी इसी में। इनको चटकने देते हैं पहले। उसके बाद मैं इलायची डालूँगी पहले, दो जो मैंने कूट के रखा हुआ है। उसके बाद धीरे धीरे करके आप प्याज डालें इसमें। प्याज थोड़ा रख लें, जो मैं बाद में आपको बताऊंगी क्या करना है इसका, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। ये मैंने रख लिया थोड़ा सा। इसको अच्छी तरह से चला लूँगी यहाँ पे। और इस प्याज को पिंक करना है। ये प्याज पिंक हो गया है लगभग, ये देखिए। अब मैं यहाँ पे वो जो मसाला मैंने तैयार करके रखा हुआ था उसको मैं डाल दूँगी इसमें। तेल आप ज़्यादा या कम अपने हिसाब से रख सकते हैं। ये जो पानी बचा हुआ था ना, मैंने इसी में डाल दिया। इसको अच्छी तरह से चला दें और मध्यम आंच पे इसको भूनने दें। इसमें अब मैं नमक डालूँगी यहाँ पे, जिससे सारा मसाला जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। नमक आप स्वाद अनुसार डालें, मैंने यहाँ पे एक चम्मच डाला है। इन सभी को अच्छे तरह से चला दें और इसे दो मिनट के लिए ढक दें और आंच को यहाँ पे कम कर दें। ये देखें, दो मिनट के बाद ये मसाला फिफ्टी परसेंट भुन चुका है।
तेल ऊपर आ गया है मेरा। अब इसको थोड़ी देर और भूनना है। अच्छी तरह से एक बार भून लें इसको। मसाला भूनना यहाँ पे ज़रूरी होता है। अब मैं यहाँ पे ये चना को ऐड करूँगी इसमें, क्योंकि मेरा अच्छे से ये भुन गया है। इसको भी कुछ देर भूनना है। अब जो प्याज मेरा बचा हुआ था ना, आप यहाँ पे डालें। इससे इसका कलर भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी, और देखने में सबसे ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसको दो दो सेकंड में आप चलाते रहें, जिससे मसाला जले नहीं। जब इससे भी तेल छोड़ने लगे, यानी समझ जाएँ कि आप अच्छी तरह से आपका मसाला भुन चुका है। ये देखें। अब मैं यहाँ पे पानी मिलाऊँगी। एक कप, एक ग्लास मैंने पानी लिया है, जिसमें मैंने हाफ अभी डाला हुआ है, थोड़ा सा और डालूँगी मैं। देखिए इतना पानी बच गया, यानी हाफ ग्लास के करीब मैंने पानी को यूज किया। ज़्यादा पानी ना डालें, क्योंकि ज़्यादा पानी डालने से फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अब ये मेरा घर का garam masala पिसा हुआ है, इसलिए मैंने हाफ टी स्पून लिया हुआ है। अगर आपके पास नहीं है garam masala तो आप जब मसाले को बनाएं उसी में आप खड़े मसाले पीस लें। दालचीनी, लौंग, इलायची सब उसी टाइम आप पीस लें। अब इसको ढक देंगे, इसका ढक्कन लगा के चार पांच सीटी लगा लेंगे। ये मेरा रेडी है, ठंडा कर लिया मैंने। ये देखें कितनी अच्छी बनी है। ये कैसा बना है आप हमें ज़रूर बताना। इसको आप पूड़ी के साथ खा सकते हैं। हम बिहार वाले तो इसको मुरमुरे के साथ खाते हैं, मूढ़ी के साथ। आइए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखें बना है ना अच्छा। आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना। Thank you देखने के लिए।